नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं रहस्य के पार और आज इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे वैम्पायर डायरीज का सीज़न 6 का एपिसोड नंबर 3। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले वीडियो को जरूर जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करो। जितने ज्यादा लाइक होते हैं उतना मैं ज्यादा खुश होकर ज्यादा से ज्यादा वीडियो बनाऊंगा। तो प्लीज वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और INSTAGRAM पे फॉलो भी कर सकते हैं। और अब शुरू करते हैं एपिसोड नंबर 3। पहले सीन में हम स्टेफन को देखते हैं जो अपनी गाड़ी से निकलता है, वहीं पर उसका बॉस बोलता है यहाँ पर गाड़ी मत खड़ी कर। और तभी स्टेफन बोलता है मैं काम करने नहीं आया हूं, मैं तुमसे छुट्टी मांगने आया हूँ। और ये सुनने के बाद उसका बॉस बोलता है चलो मुझे एक नया एम्प्लॉय ढूंढना पड़ेगा। और तभी स्टेफन को गुस्सा आता है, जो बहुत दिनों का भरा हुआ गुस्सा था उसको निकालता है, उसकी गर्दन पकड़ के हवा में उठाता है और ये देख के बोलता है तू इतना स्ट्रॉन्ग कैसे है। और तब बोलता है तुमने वैम्पायर को एक तरह से जॉब पे रखा है। और तब उसे कंपेल करता है ऐसा बोलने के लिए और कहता है कि मुझे कुछ दिन की छुट्टी चाहिए और मैं एक नॉर्मल लाइफ जीना चाहता था, एक गर्लफ्रेंड हो, एक नॉर्मल जॉब हो, बट तूने एक तरह से दिमाग खराब करके रखा था मेरा। और ये कहने के बाद अपनी गाड़ी के पास उसे लेके जाता है और कहता है कंपेल करके कि मेरी गर्लफ्रेंड की लाश है, इसको एक तरह से ठिकाने लगा के आ, गाड़ी को वापस लेके आ, जब मैं 3-4 दिन बाद छुट्टी से आऊंगा ना मुझे मेरी पेमेंट इंक्रीज चाहिए। और ये कहने के बाद वहां से चला जाता है कंपेल कर कर। अब हम देखते हैं लीना रूम में आती है और वहीं पर कैरोलाइन अपना सामान पैक कर रही थी। और तभी एलिना बोलती है तुम पैक क्यों कर रही हो, तुम्हें यहाँ से अपना सामान जचाना चाहिए। और तभी कैरोलाइन बोलती है मैं यहाँ पर नहीं रुकना चाहती हूँ और मैं अपने घर जा रही हूँ, बेटर है यहाँ से जाना चाहती हूँ बस। और ये देखने के बाद एलिना बोलती है ऐसा मत करो और ऊपर से तुम्हें ऐसा क्यों लगता है। और ये कहने के बाद कैरोलाइन बोलती है स्टेफन से जाके पूछो जिसे फ्रेंड नहीं चाहिए, हमसे बात नहीं करनी है, इस बेटर कि मैं यहाँ से चली जाऊं। और ये कहने के बाद अब एलिना उसे समझाने की कोशिश करती है कि उसके भाई की डेथ हुई है, मानती हूँ साइको भाई था उसका, बट स्टिल सबको बुरा लगता है यार। और ये कहने के बाद कैरोलाइन थोड़ी अजीब फील करती है क्योंकि वो एक तरह से डेमन को थर्ड पर्सन ट्रीट कर रही थी। तभी कैरोलाइन बोलती है वैसे भी आज उसको एक तरह से लंच पे जाना है एंजो के साथ, तो उसे जाना पड़ेगा। और ये कहने के बाद एलिना बोलती है एंजो के साथ, तू उसके साथ एक ट्रिप पे गई लॉन्ग ड्राइव पे और तेरी दोस्ती हो गई है जो तुम लंच पे भी जा रहे हो। और ये कहने को बोलती है हाँ अभी तो जाना पड़ेगा, और अपना सामान पैक करती है। और तभी अलीना उसे पूछती है पार्टी के लिए और तभी कैरोलाइन साफ मना करती है कि उसको कोई इंटरेस्ट नहीं है। बट तभी अलीना उसे मनाती है और कहती है तुम्हें आना पड़ेगा, सारे दोस्त आ रहे हैं, मैंने टाइलर को मना लिया, मैंने मैट को मना लिया है, सबको आना पड़ेगा। वैसे मिस्टिक फॉल्स के बाहर की तरफ रखा है जिससे कि सब हमें एक तरह से फिर से गैदर हो सके जो बहुत टाइम से नहीं हुआ है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं वो किसी तरह कैरोलाइन को मना ही लेती है। और उसके बाद कैरोलाइन बोलती है मैं जा रही हूँ फिर, ओके बाय। और ये कहने के बाद एलिना बोलती है पार्टी के लिए हाँ हुई है, घर के लिए हम और बात बात करेंगे कि साथ रहेंगे क्या नहीं। और ये कहने के बाद वो चली जाती है वहां से। फिर हम देखते हैं कैरोलाइन जैसे जाने लगती है तभी फोन करती है मैट को और पूछती है कि अलीना के साथ क्या हो रहा है, बिल्कुल एक डेमन को थर्ड पर्सन ट्रीट कर रही है। और ये कहने के बाद मैट बोलता है अलारिक ने उसके मेन मेन मेमोरीज डिलीट कर दी हैं और एक तरह से वो प्यार वाली जितने भी मोमेंट्स वो खत्म हो चुके हैं, जिसकी वजह से वो भूल चुकी है कि डेमन कौन था। और ये कहने के बाद कैरोलाइन बोलती है बड़ा अजीब लग रहा है। और मैट बोलता है अजीब नहीं अच्छा है, एक तरह से वो खुश है। और ये कहने के बाद मैट फोन कट करता है और अपने जो फिल्म या कहें टॉम जो उसका रियल नाम है उससे एक तरह से बोलता है कि मुझे हाफ डे चाहिए क्योंकि मेरे दोस्त के साथ मुझे पार्टी करने जाना है, और वैसे तुम सुबह सुबह कार क्यों वॉश कर रहे हो। और ये कहने के बाद बोलता है एक तरह से यहाँ पर फंगस फंगस उग गया रेड कलर का, इस वजह से मैं कार क्लीन कर रहा हूँ। रेड मतलब ब्लड था वैसे।
और हम देखते हैं कि इस मोमेंट पे वो बोलता है इसको भी साथ ले जाओ, ये तुम्हारा दोस्त एक तरह से कंपनी देगा और तुम दोनों जाओ पार्टी में। और ये कहने के बाद हम देखते हैं मैट खुश हो जाता है। अब हम अगले सीन में टायलर को देखते हैं जो लिव के पास जाता है और कहता है कि तुम पार्टी में चलोगी मेरे साथ। और ये कहने के बाद लिव बोलती है तुम्हारे साथ और पार्टी में, मुझे लास्ट टाइम याद है पार्टी और एक तरह से बूज ने लास्ट टाइम क्या किया था, मेरे भाई ल्यूक को एक तरह से जान से मारने की कोशिश। और ये कहने के बाद हम देखते हैं टायलर सॉरी बोलता है और कहता है मेरा रेज थोड़ा बढ़ रहा है, प्लीज समझा करो। और ये कह के मनाने की कोशिश करता है। वहीं पर हम देखते हैं और ल्यूक से पूछते हैं कि जाऊं क्या नहीं, और बोलते हैं हाँ जाओ, इसने वैसे मुझसे सॉरी बोल लिया तो कोई बड़ी बात नहीं है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि लिव थोड़ी एटीट्यूड में आके बोलती है 1 बजे आके मिलना तब बताऊंगी। और ये कहने के बाद चला जाता है। और वहीं पर ल्यूक बोलते हैं तुम इतना एटीट्यूड क्यों दिखाती हो, या फिर तुम एटीट्यूड तब दिखाती हो तुम्हें एक लड़का पसंद हो और एक तरह से उसको तुम भावना दे रही हो। और ये कहने के बाद वहां से चला जाता है। अब हम अलीना को देखते हैं जो अपने एक तरह से कोलिग लियम को पार्टी के लिए इन्वाइट करती है। उसी मोमेंट पे वो स्टेफन को देखती है, स्टेफन के पास जाती है, गले मिलती है और बोलती है तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। तभी स्टेफन बोलते हैं तुमसे मिलने आया था। और वो एक दूसरे को देख के बहुत ही ज्यादा खुश थे। फिर वो दोनों बैठ के बातचीत करने लगते हैं और तभी एलिना से पूछता है नया लुक है तुम्हारा। और ये कहने के बाद एलिना बोलती है हाँ एक तरह से मैं मेडिकल फील्ड में काम कर रही हूँ, लोगों को हेल्प कर रही हूँ और ये यूनिफॉर्म मुझे अच्छा लग रहा है, वो एक तरह से बहुत अच्छा लगता है लोगों को हेल्प करके और बीमारों को सही करने में। और ये कहने के बाद बोलते हैं मुझे पता है कैरोलाइन से तुम्हारे डिनर के बारे में पता चला। और ये कहने के बाद हंसता है और कहता है बिल्कुल डिनर फ्रॉम हेल था। और ये कहने के बाद एलिना हंसती है और कहती है हाँ कैरोलाइन के भी बिल्कुल ऐसे ही वर्ड थे। और ये कहने के बाद हंसने लगता है और कहता है मुझे सॉरी बोलना है एक तरह से कैरोलाइन से, मेरा फोन तो उठा नहीं रही है, अगर तुम्हें मिले तो प्लीज उससे कहना कि मैं सॉरी बोलना चाहता हूँ। और ये कहने के बाद एलिना बोलती है तुम पार्टी में क्यों नहीं आते हो हमारे साथ, हमने एक पार्टी अरेंज किया और तुम भी आ रहे हो उसमें। और ये कहने को बोलता है यार मैं नहीं आ सकता इन पार्टीज वार्टीज में, मेरा मन नहीं है। और ये कहने को बोलता है हाँ मुझे पता है तुम्हारी एक नई गर्लफ्रेंड है, नई जॉब है, बट स्टिल तुम एक बार तो आ ही सकते हो। और इस तरह इंसिस्ट करती है तो तब हम देखते हैं स्टेफन मान जाता है आने के लिए। फिर हम कैरोलाइन को देखते हैं जो अभी एंजो के साथ डिनर कर रही थी और उसको रूल बता रही थी जो एंजो याद करके बता रहा है, कभी भी डेमन का नाम नहीं लेना अलीना के सामने, उसके बारे में जिक्र नहीं करना। और ये सब बातें बोलने के बाद कैरोलाइन बोलती है तुम्हें समझना पड़ेगा क्योंकि उसकी मेमोरी रेज हो चुकी है, अगर तुम बताओगे तो गड़बड़ हो जाएगी, उसे बिल्कुल भी याद नहीं आना चाहिए उसके बारे में। फिर एंजो बोलते हैं चल स्टेफन के बारे में बोल सकता हूँ, और तभी कैरोलाइन बोलती है नहीं स्टेफन का तो नाम भी मत लेना। और ये कहने के बाद गुस्सा हो जाती है। तभी कैरोलाइन नोटिस करती है कि उसकी शर्ट पे शायद ब्लड लगा हुआ है और बोलती है कि ब्लड है। और तभी हम देखते हैं उसको टेस्ट करता है और कहता है नहीं ब्लड नहीं है। और ये कह के भागने लगता है, बट तभी कैरोलाइन बोलती है ब्लड था, तुमने किसको मार दिया। और ये बोलने के बाद बोलता है मुझे हर चीज का एक्सप्लेनेशन देने की जरूरत नहीं और मैं यहाँ से चलता हूँ। और ये कहने के बाद कैरोलाइन बोलती है तुम ये सब कर क्यों रहे हो और किसी पर अटैक करने की क्या जरूरत थी तुम्हें, ऊपर से मेरी मॉम के पास रिपोर्ट जाएगी अगर कोई भी मरेगा तो। और ये कहने के बाद एंजो बोलता है ओ भाई मैं तो डर गया, अब मुझे यहाँ से जाने दो, मुझे किसी से कोई मतलब नहीं है। और ये कह के वहां से चला जाता है। फिर हम पार्टी का सीन देखते हैं जहां पर सब लोग आ चुके थे और तभी हम देखते हैं अलीना एक तरह से बिकनी में एक तरह से पानी में कूदती है ऊपर से। और ये देख के लियम और स्टेफन बहुत ही ज्यादा शौक थे और अलीना को घूर भी रहे थे। वहीं पर हम देखते हैं वो तैरते तैरते जाती है और देखती है जेरमी एक तरह से सारा को किस कर रहा है और वहां पर पहुंचती है और कहती है जेरमी मुझे तुमसे 2 मिनट कुछ अकेले में बात करनी है।
और तभी सारा बोलती है चलो अच्छी बात है, मेरा कोई मतलब भाई बहन नहीं है। और ये कह के वहां से चली जाती है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं वो कहती है कि तुम ये क्या कर रहे हो, इसको मैंने गलती से काटा था, तुम उसी को डेट कर रहे हो। और ये कहने के बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज दिखाई दे रही थी। वहीं पर जेरेमी बोलते हैं तुम्हें इससे मतलब नहीं होना चाहिए, मैं किसी को डेट करूँ या ना। वहीं पर हम देखते हैं अलीना उसे बहुत ही ज्यादा गुस्सा थी। फिर हम देखते हैं सारा वहां से निकलने लगती है और जो दोस्त मैट के साथ आया था वो एक तरह से घूरता है और कहते हैं जो डॉग बाइट वाली लड़की है बड़ी अच्छी दिख रही है। और तभी मैट बोलते हैं डॉग बाइट मतलब क्या, और बोलता है कि गल के ऊपर कौन सा डॉग बाइट करता है, कुछ हो रही है। और ये कहने को एक तरह से इशारा कर रहा था वैम्पायर की तरफ। और वहीं पर टाइलर आता है और कहता है अगर इस लड़की ने कहा इसको डॉग ने बाइट किया तो डॉग ने किया होगा। और ये कहने को उनके बीच एक तरह से बहस छिड़ जाती है जहां पर टाइलर उस बंदे से भिड़ने के लिए रेडी था, बट हम देखते हैं मैट उनको पीछे करता है और कहता है यार तुम फाइट मत करो। तभी हम देखते हैं वो बंदा वहां से चला जाता है और टाइलर को लगता है कि इसको सब पता है। और वहीं पर हम देखते हैं कि टाइलर मैट कैरोलाइन और अलीना से मिलने के लिए आ जाते हैं। तभी अलीना एक तरह से उनको शॉट्स पकड़ाती है पीने के लिए, बट तभी टाइलर बोलता है मुझे नहीं पीना क्योंकि मुझे रेज इश्यूज हो रहे हैं। और वहीं पर मैट बोलता है नहीं मुझे एक तरह से वापस ड्यूटी पे जाना है। और उसी मोमेंट पे हम देखते हैं कि कैरोलाइन उसे ज्वाइन करती है और उसके बाद हम देखते हैं कि वो दोनों शॉट लेने के बाद बोलती है चलो मुझे एक तरह से वरी नहीं करना पड़ता शॉट्स लेने के बाद। और वहीं पर हम देखते हैं कैरोलाइन बोलती है वरी तो तुम्हें करना पड़ता है एक तरह से, इसलिए तुमने सब भुला दिया। और ये कहने के बाद कैरोलाइन को देखने लगती है एलिना और शायद उसे कुछ शक हो रहा था। तभी मैट बात घुमाता है और कहता है चलो अपने अपने घर चलते हैं, बस खत्म हुई पार्टी, इतनी पार्टी बहुत है। और ये कहने के बाद वहां से जाने लगते हैं। फिर हम देखते हैं एलिना वहां से जाने के बाद सीधा मिलती है लियम से और लियम को गुड बाय कहती है क्योंकि लियम को जाना था। वहीं पर कैरोलाइन एक तरह से उसके साथ नहीं थी तो अब लियम को खुद ही ढूंढ के जाना था रास्ता और इसलिए थोड़ा दुखी सा था। बट हम अलीना को देखते हैं कि उसको एक तरह से हौसला देती है कि तुम जा सकते हो। तभी हम देखते हैं लियम एलिना को किस करता है और ये एक तरह से एलिना को अच्छा भी लगता है और ये करने के बाद वहां से चला जाता है। वही हम पार्टी के अंदर देखते हैं कि एंजो बड़े बड़े एक तरह साइज बैग लेके जा रहा था जंगलों के बीच से और तभी हम देखते हैं स्टेफन उस पर स्टेक से हमला करता है और उसका बैग फाड़ देता है और ये देखने के बाद बोलता है एक तरह से कैरोलाइन ने मंगवाई थी आइस। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि स्टेफन बहुत ज्यादा गुस्सा था क्योंकि उसकी गर्लफ्रेंड को इसने मार दिया था। तभी हम देखते हो आगे बढ़ने लगता है, बट तभी एंजो बोलता है तो तुमने स्टेक मारी तो तुम भी खाओ, और वापस स्टेक फेंक के मारने की कोशिश करता है स्टेफन को, बट गलती से स्टेक पीछे खड़े बंदे को लग जाता है जो और कोई नहीं मैट का दोस्त था और एक तरह से वैम्पायर हंटर था और वो स्टेफन को एक तरह से वुडन स्टेक मारने वाला था। और ये कहने के बाद एंजो बोलता है चलो मैंने तुम्हारी जान बचा ली। और ये सुनने के बाद हम देखते हैं कि अब स्टेफन को गुस्सा आता है और कहता है किस लिए बचाई, मेरी जिंदगी और खराब करने के लिए कि तुम मुझे और जीने दो और, और मेरी जिंदगी खराब करो। और ये कहने के बाद एंजो बोलता है तो तुम्हारे साथ हो गई, तुम डोंट वरी। और तभी हम देखते हैं उस मरे बंदे की जो स्टेक वाली गन होती है वो उठा लेता है स्टेफन और बोलते हैं चलो मैं तुम्हारी जिंदगी खत्म कर देता हूं कि तुम मेरा पीछा ना करो। तभी हम देखते हैं उस मोमेंट पे जल्दी से मैसेज करता है एंजो कैरोलाइन को और कैरोलाइन तभी की तभी वहां पर आ जाती है और उसको रोकती है और स्टेफन कहती है तुम ये क्या कर रहे हो, यहाँ पर कुछ भी मत करो ऐसा। और तभी हम देखते हैं इस रोकने के बाद स्टेफन इमोशनल और गुस्सा एक साथ दिखाता है और कहता है इससे पूछो इसने कि मेरे साथ क्या किया जो मैं इसके साथ ये कर रहा हूं। और ये कहने के बाद वहां से भाग जाता है। तभी कैरोलाइन पूछने लगती है एंजो तुमने क्या किया है, और तभी एंजो बता देता है कि एक तरह से उसने उसकी गर्लफ्रेंड को मार दिया है। और ये सुनने के बाद कैरोलाइन बहुत ही ज्यादा गुस्सा होती है। अब फिर हम अगला सीन देखते हैं, यहाँ पर रात होने को थी और पार्टी खत्म हो चुकी थी और यहाँ पर मैट और टायलर एक तरह से सामान पैक करने लग रहे थे और तभी हम देखते हैं वहां पर एंजो आता है और कहता है बाद में पैक करना, पहले इसको गाड़ के आना है। और तभी मैट देखता है ये तो उसका दोस्त है और ये कहने के बाद बोलते तुमने इसके साथ किया क्या है। और तभी एंजो समझाता है एक तरह से स्टेफन को मारने वाला था और तुम्हारा दोस्त एक वैम्पायर हंटर है, तुम्हें नहीं पता। और वो बोलता है नहीं मुझे ऐसा नहीं पता। तो बोला पता कर लो, ये एक तरह से वैम्पायर हंटर है और उसको गाड़ के आना है। तभी हम देखते हैं टायलर उसे चाबी देता है और वो गाड़ी लेके वहां से चला जाता है। फिर हम देखते हैं कि वहां से स्टेफन भी जाने लगता है रात के टाइम पे, बट तभी उसका रास्ता कैरोलाइन रोकती है और कहते हैं I am sorry, मुझे नहीं पता था ये सब किया है उसने, और ऊपर से मैं तुम्हें सॉरी बोलना चाहती हूँ कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड की मौत हो चुकी है, बट एंजो को मारने से वापस थोड़ी ना आएगी। और ये कहने के बाद वो बोलता है स्टेफन की हाँ एंजो से मारने से नहीं आएगी, बट अगर मैं एंजो को मार दूंगा तो मुझे मेरे भाई की याद तो नहीं आएगी, और ऊपर से बंदा मुझे एक तरह से वापस उसी सिचुएशन में ला रहा है और वो मुझे नहीं चाहिए, इसको मारने के लिए मैं आया था। और ये कहने के बाद कैरोलाइन बोलती है रियल में तुम इसके लिए आए थे, इसलिए तुम अलीना से मिले, मुझसे मिले, और सच बोलो तुम वापस आना चाहते हो ना, और ये सब सिर्फ बहाने कर रहे हो एक तरह से एंजो को मारने के। और तब बोलता है मुझे इससे कोई मतलब नहीं है। और तभी हम देखते हैं कैरोलाइन बोलती है एक परसेंट तो बोल दो कि तुम हमारे लिए आए थे, मेरे लिए आए थे, तुम्हें नहीं पता चार महीने से क्या सिचुएशन चल रही है, अलीना का ड्रामा चल रहा है वहां पर, अलारिक वापस जिंदा हो चुका है, और ये सब सिचुएशन बहुत ही ज्यादा हार्ड है, और I hope कि तुम समझ के यहाँ पर रुकोगे। और तभी हम देखते हैं स्टेफन वहां से चला जाता है और कैरोलाइन का दिल टूट जाता है। तभी हम देखते हैं कि वहां पर चुपचाप खड़ी एलिना साहब सुन रही थी और तभी हम देखते हैं वो बाहर आती है, उसके गले लगती है और उसको एक तरह से कंफर्ट देने की कोशिश करती है। वहीं हम देखते हैं कि अब पार्टी लगभग ओवर होने वाली थी और तभी हम देखते हैं कि जेरेमी एक तरह से बूज तैयार करके लोगों को देने लगता है और तभी एक लड़की से बोलता है तुम्हें तो कैरोलाइन ने कहा था ना एक तरह से बूज लेके आने के लिए, आइस लेके आने के लिए, और एक तरह से कंपेल किया था। तभी वो लड़की बोलती है मैं बिल्कुल भी नहीं लाऊं, उसने मुझे इतना एटीट्यूड दिखाया मैं बिल्कुल ना करूं। और ये कहने के बाद एकदम डाउट में आता है कि कंपल्शन कौन हटा सकता है, और तभी उस लड़की से पूछता है कि कहां पर से लाई हो तुम ये बूज और एक तरह से आइस, और ये कहती है एक तरह से मिस्टिक फॉल्स के नियर बाय एरिया में वहां पर पूरा स्टॉक रखा हुआ है। और ये सोचने को समझ जाता है कि जैसे आप अंदर जाओगे आपका कंपल्शन टूट जाएगा। और ये कहने के बाद सीधा भागता है अलीना के पास और अलीना से बोलता है कैरोलाइन तुमने एक तरह से कंपेल किया था ना सारा को, उसको सब पता चल चुका होगा। उसका रीजन मैं बताऊं क्यों, क्योंकि जो बूज का जो स्टोर है जहां पर हमने सारा सामान रखा है वो मिस्टिक फॉल की बाउंड्री के अंदर है, तो मतलब जैसे वहां पर अंदर जाओगे आपकी मेमोरी वापस आ जाएगी और कंपल्शन टूट जाएगा, क्योंकि कंपल्शन भी एक टाइप का मैजिक है। और ये सुनने के बाद अब अलीना और कैरोलाइन बहुत ही बुरी तरीके से डर जाते हैं और यहाँ वहां देखने लगते हैं कि सारा गई कहां। अब हम अगले सीन में देखते हैं कि जेरेमी घर में पहुंच चुका था और फोन करता है अलीना और कैरोलाइन को और कहते हैं कि एक तरह से घर पे नहीं है वो और तुम्हें ढूंढना पड़ेगा। और तभी हम देखते हैं वो दोनों बोलती है हाँ हम बाउंड्रीज पे देखेंगे कि आसपास है क्या वो। और तभी हम देखते हैं फोन काट देती है और वहीं पर हम देखते हैं कि कैरोलाइन अपना सारा सामान एक तरह से हॉस्टल में रख देती है और कहती है मैं अभी के लिए मूव नहीं करूंगी, और जब पता चला है कि एक तरह से हंटर है आसपास तो साथ रहना ज्यादा बेटर है अकेले रहने से।
और ये कहने के बाद वो दोनों एक तरह से एग्री कर देते हैं इस बात पर। और तभी हम देखते हैं अलीना पूछती है, मुझे लगता है कि तुम्हारे मन में किसी तरह की फीलिंग है स्टेफन के लिए। तभी हम देखते हैं एकदम कैरोलाइन चुप हो जाती है और धीरे से बोलती है हाँ है, बहुत पहले से है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं अलीना को ओके फील होता है इस बारे में भी। अब हम लास्ट सीन में एंजो को देखते हैं जो एक रेस्टोरेंट के अंदर बैठा हुआ था, और तभी हम देखते हैं उसके साइड में टिम या फिर टॉम जिसे हम कहते हैं वो साइड में आके बैठ चुका है, जो एक तरह से मैट का बॉस कह सकते हैं हम उसे। और तभी हम देखते हैं वो एक वैम्पायर हंटर है और उस साइड में आके बैठ जाता है। वहीं पर एंजो एक तरह से ऑर्डर करने की कोशिश करता है और तभी जो टॉम है वो बोलता है एक तरह से यहाँ पर ऑर्डर नहीं होगा, उस बंदे को मैंने छुट्टी दे दी है। वर्वेन का इंजेक्शन लगाता है और सीधा मार देता है एंजो को, और एंजो का गिरने का वेट करता है। बट तभी हम देखते हैं एंजो गिरता नहीं है और बोलता है कि मैं वर्वेन के इंजेक्शन को सह सकता हूँ, मानता हूँ असर होगा बट थोड़ी देर में, तब तक तुम्हारा काम तमाम हो चुका होगा। और तभी उसकी गर्दन पकड़ता है, बट तभी हम देखते हैं स्टेफन पीछे से आके उसे तीन चार स्टेक मारता है और उसको जमीन पर गिरा देता है। और ये देखने के बाद वो बंदा बोलता है कि तुम कौन हो, और तभी बोलता है स्टेफन सेल्वाटोर, और शायद हम में कुछ कॉमन है। और ये कहने के बाद टॉम बोलता है हाँ हम फाउंडिंग फैमिली से बिलोंग करते हैं। और ये कहने के बाद एक तरह से मारने की कोशिश करता है स्टेफन, बट तभी टॉम बोलता है तुम इसे छोड़ दो, मैं इसे अपने स्टाइल से मारूंगा। और ये कहने के बाद उसकी लाश को एक साथ अपने पास रख लेता है। अब फिर हम अगला सीन देखते हैं कि डेमन और बानी एक तरह से शॉपिंग करने लग रहे थे एक खाली मॉल के अंदर। वहां पर हम देखते हैं अपना जरूरत का सारा सामान रखने लग रहे हैं और वहां पर बहस कर रहे हैं कि जो लास्ट टाइम क्रॉसवर्ड पजल था वो बानी ने सॉल्व किया, और बानी बोलती है नहीं यहाँ पर कोई और है जो सॉल्व कर रहा है। वहीं पर हम देखते हैं कि इस बात को बिल्कुल भी मानने के लिए तैयार नहीं था डेमन, यहाँ पर कोई और है, क्योंकि उन्होंने चार महीने से किसी को नहीं देखा है। तभी हम देखते हैं वहां पर सामान चेक करने लगते हैं और सामान रखते रखते बातचीत करते हैं। और तभी हम देखते हैं जैसे वो आगे पहुंचते हैं उस मोमेंट पे बानी बोलती है यहाँ पर हमेशा एक चिप्स का पैकेट रखा रहता है जो यहाँ नहीं है क्योंकि मुझे पसंद है। और ये कहने के बाद डेमन बोलते हैं नहीं वो वाला बेकार फ्लेवर है, हम कभी नहीं लेते हैं। बोलते हैं हम नहीं लेते हैं बट वो हमेशा यहाँ पर रहता है, यहाँ पर कोई है डेमन, तुम इस बात को मान लो। और ये कहने के बाद डेमन मानने के लिए तैयार नहीं था। तभी हम देखते हैं जैसे डेमन और आगे बढ़ने लगता है तभी उन्हें एक आवाज सुनाई देती है और ये देख के बानी बोलती है देखा एक आवाज आ रही है। तभी जैसे वो बाहर जाते हैं वहां पर एक तरह से एक बच्चों का झूला एक तरह से मूव कर रहा होता है और ये देख के बानी बोलती है देखा मैंने कहा था यहाँ पर कोई और है। और ये कहने के बाद डेमन को अब भी यकीन नहीं होता कि झूला अपने आप कैसे चल रहा है। फिर हम देखते हैं कि डेमन उसको खोल देता है और चेक करने लगता है और वहीं पर हम देखते हैं बानी खुश होती है और बोलती है किसी ने इसमें कॉइन डाला है, मतलब यहाँ पर कोई है तभी ये चलने लगी है। और एक तरह का ये तुम्हारा हेल नहीं है, एक तरह से ग्राम्स ने हमको यहाँ पर डाला है हमको यहाँ से बाहर निकालने के लिए और हम शायद एक दिन बाहर निकल जाएं। और ये कहने के बाद डेमन बोलता है तुम्हें क्या गलतफहमी है कि हम यहाँ से निकल जाएंगे, बहुत मुश्किल है। और ये कहने के बाद बानी बोलते चलो अगर बताओ अगर यहाँ से बाहर निकल गए तो अलीना को जाके क्या बताओगे इस जगह के बारे में और क्या बताओगे हमारे बारे में। और ये कहने के बाद डेमन बोलता है यार मैं कहूंगा बानी तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड अलीना को, अलीना I am sorry, मानता हूँ बानी तुम्हारी बहुत अच्छी दोस्त थी बट मुझे उसे मारना पड़ा क्योंकि बहुत ही ज्यादा इरिटेटिंग थी वो। और ये कह के वहां से जाने लगता है और कहता है बानी तुम बिल्कुल यूजलेस हो जब तक तुम्हारे पास मैजिक नहीं है। और ये कह के वहां से जाने लगता है और थोड़ा इरिटेटेड था। तभी हम देखते हैं कि बानी बोलती है रियली मैं यूजलेस हूँ और मेरा मैजिक नहीं है तो मैं क्या यूजलेस हो गई, देखो मैं तुम्हें क्या दिखाती हूँ। और तभी हम देखते हैं वो डेमन की कार दिखाती है और अपनी कार को देख के डेमन बहुत ज्यादा खुश होता है कि यहाँ पर उसकी कार खड़ी है और बोलता है ये यहाँ पर कैसे आई, पहले तो नहीं थी, और अपनी गाड़ी को देख के बहुत ही ज्यादा खुश था। तभी हम देखते हैं डेमन अपनी गाड़ी में बैठ जाता है और बच्चों जैसी आवाजें निकालता है जैसे वो गाड़ी चला रहा हो करके। और ये सब देख के बानी बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाती है और बोलती है कितनी देर ये सब तुम करने वाले हो। और तभी हम देखते हैं उसे अब अलीना की भी याद आ रही थी और बोलता है कि हाँ यार अब तुम सही हो, एक तरह से मेरी गाड़ी यहाँ पर नहीं खड़ी थी, कोई लाया है और मैं मानता हूँ। तभी हम देखते हैं कि उसी मोमेंट पे डेमन बोलता है कि जब मैं जाऊंगा तो बोलूंगा जरूर Elena I love you the most, और ये कहने के बाद बोलूंगा कि I am sorry मैंने तुम्हारी दोस्त बानी को मार दिया क्योंकि बहुत ही ज्यादा इरिटेटिंग थी। और ये सुनने के बाद बानी बहुत ज्यादा इरिटेट हो जाती है डेमन से। और तभी हम देखते हैं उन्हें कुछ हिलता हुआ दिखता है और उसका पीछा करते हुए जाने लगती है बानी और कहती है यहाँ पर कुछ और है। और ये कह के हम देखते हैं दूसरी जगह पे चेक करने जाते हैं क्योंकि उन्हें कोई दिखने लगा था। हम देखते हैं जैसे वो पीछा करते हैं और पता चलता है कपड़ा है जो हवा में उड़ रहा था। और ये देखने के बाद अब डेमन की सारी होप टूट चुकी थी और पीछे देखता है अपने आप जो झूला है बच्चों का वो खुद चलने लगता है। और ये कहने के बाद बोलता है ये टाइमर पे है और ये कपड़ा है रियल में मेरे हेल में फंसे हुए हैं। और तभी हम देखते हैं बानी बोलती है फिर उस पासवर्ड का क्या हुआ, बोलता है बानी तूने खुद ही भर दिया होगा, तुम्हें याद नहीं होगा, और एक तरह से हम हेल में और हमको कोई बचाने नहीं वाला, तुम्हारी ग्राम्स भी नहीं। और ये कह के जाने लगता है। तभी हम देखते हैं बानी को गुस्सा आता है और उसकी रिंग निकालने की कोशिश करती है और कहती है रिंग निकाल दो मर जाओ बेटर है, क्योंकि तुम्हें तो एक तरह से होप नहीं है ना, मेरे पास एक लास्ट होप है जिंदा रहने की कि मैं यहाँ से निकल सकती हूँ, उसको मैं नहीं खोऊंगी। और ये कहने के बाद गुस्सा करके चली जाती है। वहीं पर हम देखते हैं कि डेमन सीधा जाता है बाहर की तरफ पीने के लिए। फिर डेमन जैसे अंदर जाता है उसे किसी के खाने की आवाज आती है चबाने की। तभी हम देखते हैं वो चुपचाप अंदर जाने लगता है और वहां पर देखता है कि एक लड़का बैठा हुआ है और एक तरह से खाने लग रहा है वो चिप्स का पैकेट। और ये कहने के बाद बोलता है ओ डेमन तेरा आज बहुत बुरा दिन था ना, और तुम्हें चाहिए क्या चिप्स। और ये देखने के बाद हम देखते हैं डेमन बिल्कुल शौक हो जाता है कि बानी बिल्कुल सही थी। तभी वो लड़का बोलता है हाय मेरा नाम काय है और तुम डेमन हो मुझे पता है। और ये कहने के बाद चबा चबा के आवाजें करके खाता है। और ये कहने के बाद डेमन बोलता है ये बहुत अनोइंग आवाज कर रहे हो तुम बंद करोगे। और ये कहने के बाद बोलता है इतनी अनोइंग नहीं है जितनी तुम्हारी और बानी की लड़ाई चलती रहती है यहाँ पर। फिर काय बोलने लगता है कि तुम्हारा ड्रामा देखना मुझे इतना पसंद है, मैंने टीवी में बेवॉच देखना छोड़ दिया है और शायद तुम भी बेवॉच देखते हो। और ये कहने के बाद बोलता है नहीं, बट एक चीज मैं बता देता हूँ, अगर तूने मुझे ये नहीं बताया तू कौन है, यहाँ पर क्या कर रहा है और यहाँ पर क्यों है, तो मैं देखना कि और तू मुझसे क्यों रिलेट करता है, अगर तूने दो मिनट में नहीं बताया तो तुम्हारी गर्दन उखाड़ दूंगा मैं। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि काय एकदम वियर्डली रिएक्ट करने लगता है। तभी काय बोलता है मुझे पता है तुम कितनी बार बानी से लड़े हो, हाँ हाँ थर्टीन टाइम्स, थर्टीन टाइम्स वो तुमसे दूर भागी है, बट कुछ देर में शायद आ भी जाए। और ये कहने के बाद हम हंसने लगता है। और तभी हम देखते हैं कि डेमन बोलता है मैं उसे पसंद करता हूं इसलिए कम गुस्सा करता हूं, तुम्हें मैं बिल्कुल नहीं करता। तभी उसकी गर्दन पकड़ता है और उसको उठाता है। और वहीं पर हम देखते हैं काय बोलता है वो छोड़ दे मुझे, मैं एक तरह से इस तरह इंटरेक्शन में अच्छा नहीं हूं, प्लीज मुझे छोड़ दे, मैं बताता हूं सब कुछ। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि डेमन उसे छोड़ देता है। तभी काय बोलता है मैं तुम्हें समझाता हूँ सारी बातें, don't worry, but तुम ड्रिंक व्रिंक कर लो तब तक। और ये कहने के बाद अब काय बोलने लगता है कि मैं तुम्हारे पीछे इसलिए कर रहा हूं। और तभी हम देखते हैं उस मोमेंट पे डेमन ड्रिंक करता है और उल्टियां करने लगता है क्योंकि वो रिवेन की थी।
और तभी काय बोलता है क्योंकि मैं तुम्हें मारना चाहता हूँ डेमन। और ये कहने के बाद हम देखते हैं जमीन पे गिर जाता है डेमन और तभी काई एक स्टेक निकालता है एक तरह से जो लकड़ी तोड़कर और एक तरह से उसके हाथ पे मारता है और कहता है मैं तुम्हें जान से मारना चाहता हूँ जितना तुम्हारा गुस्सा है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं वापस डेमन खड़ा होता है उसे मारने के लिए और बोलता है मुझ पर अटैक करने की कोशिश भी मत करना, और सारी बोतलें फोड़ देता है और कहता है मैंने सारी वर्वेन कर दी थी, मुझे क्या पता है तुम कौन सी उठाने वाले हो। और तभी हम देखते हैं कि डेमन की पूरी बॉडी के ऊपर वर्वेन था और जलने लग रहा था। और तभी हम देखते हैं काय उसे मारने के लिए उस स्टेक उठा के मारने लगता है। तभी बानी वहां पर आ जाती है और कहती है उसको हाथ भी मत लगाना। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि अब काय हंसता है और बोलता है ओ मोस्ट यूजलेस वन यहाँ पर आ चुकी है जिसको मैजिक करना भी नहीं आता है। अभी हम देखते हैं बानी को गुस्सा आता है और एक तरह से अपना पूरा पावर यूज करके मैजिक कंट्रोल करने की कोशिश करती है और एक कैंडल में आग लगाती है। और तभी हम देखते हैं डेमन से बोलती है डेमन भागो वहां से। और जैसे ही डेमन हटता है वहां पर पूरी जगह पे आग लगा देती है और उसका मैजिक एक तरह से वापस आ चुका था। और तभी हम देखते हैं काय अपने चारों तरफ आग को देख के बोलता है मैंने हार मान लिया, I am sorry, I am sorry, I am sorry, ये करके बोलने लगता है। और ये देखने के बाद बानी बोलती है तुम कितने कायर हो, दो सेकंड में हार मान गए। और तभी हम देखते हैं कि डेमन उसके पीछे से आता है और काय को खींच के मारता है और बेहोश करता है। और फिर बोलता है डेमन बानी सॉरी, मैंने तुझे सबसे ज्यादा अनोइंग पर्सन बताया बट तुम नहीं हो, कोई और है। और ये कहने के बाद हम देखते बानी अपनी पावर वापस पा चुकी थी। फिर हम अगले सीन में देखते हैं कि रात होने को थी और इस टाइम पे काय को अपने घर पे ले आए थे, हाथ पैर उसके बांध के उसको बैठा दिया था। तभी हम देखते हैं काय को होश आता है और कहता है ओ मैं इसी सिचुएशन में आ गया। और ये कहने के बाद अब डेमन पूछने लगता है कि तुमने ये सब क्यों किया। और ये कहने के बाद बोलता है मुझे करना पड़ा पहली बात तो, क्यों वैसे भी तुम्हें मुझे ये स्टेक दिखाने की जरूरत नहीं है डेमन, मुझे एक तरह से अपनी टीम में ही समझो। और ये कहने के बाद बानी बोलती है अपनी टीम में समझे, तुम एक तरह से हमको मारने की कोशिश कर रहे थे। और ये कहने के बाद बोलता है ना डेमन को मारना मैं क्यों चाहूंगा, फर्स्ट थिंग मैं तो ये सब कर रहा था तुम्हारे मैजिक और तुम्हारे एंगर को जगाने के लिए, मुझे पता है जब भी तुम जाती हो वापस जरूर आओगी और शायद तुम डेमन को बचा भी लोगी, बट थिंग इज मैं कुछ ज्यादा चला गया अपने एक्ट में, ये गलत बात थी मेरी। बट फिर हंसने लगता है और कहता है कि चलो जो भी हुआ तुम्हारा मैजिक तो वापस आ चुका है और तुम चिंता मत करो, मैं डेमन को मारना चाहता था, वन थर्ड ऑफ पॉपुलेशन ही खत्म हो जाती है हमारी, ऐसा थोड़ी ना मैं चाहूंगा। और ये कहने को देखते हैं कि डेमन और बानी इस टाइम कंफ्यूज थे, काय करना क्या चाहता है। और गाइज इसी के साथ ये एपिसोड एंड होता है। तो I hope you like this episode, अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और, और वीडियोस के लिए जरूर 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 लाइक करें। और गाइज मैंने एक तरह से पार्टीशन कर दिया है, रियलिटी स्टोरी अलग और जो इनकी डेमन और बानी की स्टोरी चल रही है वो अलग, जिससे कोई कंफ्यूजन ना हो जैसा वीडियो देखते टाइम होती है। तो I hope you like this video, अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, अपना ख्याल रखो, अगली वीडियो मिलते हैं, tata bye bye and sayonara.